अज़ाम लेकुम रहमतुलाय वरकातुग। कैसे हैं आप सब लोग वीवर्स मैं राभी एकबाल खान हमिशा की तरह आप सब लोगों का अपने चैनल पर अपने किचन में विलकम करती हूं खुशाम देद करती हूं उमीद करती हूं कि आप लोग भी खालियत से होंगे अच् यह बोनलेस फिश है इसमें हड्या नहीं है कांटे नहीं है आप चाहें तो किसी भी फिश का इसमें बना करके इस्तेमाल कर सकते हैं कोई साभी फिश आपस पिसके साथ बना सकते हैं और यहां पर या चिकन है ऐसा एसास नहीं होता है खाने में बहुत कम पता चलता है इसको खाने में तो चलिए इसको मैंने वाश करके साइट पर रख दिया है अभी हम इसका मसाला मिक्स कर लेते हैं ज़ब से ले लिए है इसको हम डालेंगे और अब नालना नमक डालेंगा यहां पे हम क्रेश किया. आशल बटः, कुटावावा लाल्मिष डाल देंगे। आइ1جढ। फुल भरके हम पाउडर में हलधी पौडय डाल देंगे 1 टी स्पूड जीरा पौडर डाल देंगे 1 टी सपूड़ पौडर डाल देंगे 1 टी स्पूड। अगर आप के पास कश्मीरी लाल मिर्ष हो तो भी डाल दीजेगा मैंने हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्ष भी डाल दिया है यह देखिए और अब हम इसमें काली मिर्ष ब्लैक पेपर डालेंगे वन टी स्पून लिमन जूज डाल देंगे टू टी स्पून है लिमन जूज डालना बहुत जरूरी है ताकि मसाला जो है वह मचली का जो स्मेल है वह हमें उसे लिमन के जूज से जो है या है देमन डालने से ज़रूर डालिएगा और अब मे एब यह इसको अच्छे तरीके से में मिक्स करें गेगों अ कुई इसी से इसका टेस्सरेना दूंब है यह यूँ भावावड़ 하면च करन के बाद वन बाई वन करके फेश डालेंगे, मचली डाल देंगे हम और बहुत हलके हातों से इसमें मसाला लगाना है बहुत जादा तेज मिक्स नहीं करना है नहीं तो ये मचली तूट जाएगा और इसको हलके हातों से हम इस तरह से मसाला लगा देंगे और इस तरह से एक एक करके लगाएंगे अब इसको हम आदे घंटे के लिए इसको मेरीनेट करने के लिए छोड़ देंगे अगर आपके पास टाइम कम हो तो 10-15 मिनिट भी कर सकते हैं मेरीनेट लेकिन मेरीनेट करना बहुत ज़रूरी है मसाला इसमें आच्छे से मिक्स करने के लिए हम फॉक से थोड़ा सा इसमें कंट लगा देंगे और अब एक पैन मैंने गरम कर लिया है इसमें मैंने वन टीबली स्पून तेल डाल दिया है और इसको अच्छे तरीके से फैला लिया है और मेरिनेट किया हुआ फिश बिल्कुल रेडी है पकने के लिए तो हम इसे जो है मेडियम आज पे पकाएंगे इसमें मैंने जो है फ्लेम स्टार्टिंग में थोड़ा हाई पे था लेकिन अब मैंने इसे मेडियम पे कर दिया है और इसके पूरे मसाले को हम इसके उपर से डाल देंगे साफ करके हातों से या स्पून के मदग से और अभी हम इसको ढखना नहीं है बिना ढखे वे इसको पकाना है बिल्कुल मेडियम फ्लेम पे रखना है और इस तरह से देखिए कि यह पक करके तकरीबन दस मिनिट हो साले को भुनने तक पकाएंगे थोड़ा साम सलाथ जो है वो रेडी कर लेते हैं इसके साथ सर्फ करने के लिए जब तक हमारा यह रेडी हो रहा है इसको सिर्फ दो ही बार पलेटना है एक बार जब नीचे की साइट से हलका गोल्डन हो जाए तब और दूसरी बार जब बिल्कुल ड्राई हो जाए तब यह देखिए अब यह विल्कुल ड्राई हो चुका है इसका पानी और यह भी गोल्डन फ्राइ हो चुका है तो अब हम इससे निकाल लेंगे डिश आउट कर लेंगे और इसकी ऊपर से हम हलका सा तेल डाल रहे हैं और उसके बाद एक मिनिट लग गए हैं और 15 मिनिट में ये बनके तयार हो गया है पक्चु का मेडियम फ्लैम के साथ अब हम इसे सलात के साथ निकालेंगे आप इसे रोटी के साथ ये चावल के साथ खा सकते हैं बहुत ही मज़ेदार बहुत ही टेस्टी बनके तयार हुआ है जरूर ट्राइ बताईएगा आपको ये रेसेपी कैसी लगी रेसेपी अची लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजेगा सब्सक्राइब कर लिजेगा मेरे चैनल को और शेयर कीजेगा कमेंट्स में बताईएगा की रेसेपी कैसी लगी नीचे सब्सक्राइब बटन के साइड में लाल बटन है घंटी का जो निशान है उसको ज़रूर दबाईएगा नोटिफिकेशन के लिए तब तक के लिए लाफिज असलाम लेकुम रहमति लाबरकातुर।